Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करने वाले हैं। अब हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ मूव करेंगे। टॉपिक का नाम है optimizers. It is one of those topics जो थोड़ा सा ज़्यादा डिफिकल्ट समझा जाता है और इसको समझने के लिए आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा। सो, मैंने डिसाइड किया है कि इस पूरे टॉपिक को I will break into multiple videos और हर वीडियो में हम एक बड़ा टॉपिक कवर करेंगे, ठीक है। So let's start the video. So guys, हमारे Deep Learning Course में पिछले कई वीडियोस में हम ये पढ़ रहे हैं कि how can we improve the performance of our neural network. ये हमारा फोकस रहा है पिछले कुछ 10-15 वीडियोस में, और उसमें भी पिछले 3-4 वीडियोस में हमारा फोकस रहा है how to speed up the training, right. क्योंकि होता क्या है कि आपका जो neural network होता है, अगर आपने बहुत डीप neural network बना दिया, मान लो बहुत सारे हिडन लेयर्स लगा दिए, तो इसको ट्रेन करने में ना बहुत टाइम लगता है। तो इसीलिए कंप्यूटर साइंटिस्ट लोगों का बहुत ज़्यादा फोकस इस चीज़ पे रहता है कि कैसे neural network की ट्रेनिंग को स्पीड अप किया जा सकता है। अब स्पीड अप करने के लिए हमने अभी तक 3 टेक्निक्स पढ़े थे। सबसे पहला हमने पढ़ा था वेट इनिशियलाइजेशन, दूसरा हमने पढ़ा था बैच नॉर्मलाइजेशन, और थोड़ा बहुत एक्टिवेशन फंक्शन आप कौन सा यूज़ कर रहे हो इससे भी फ़र्क पड़ता है। अब हम फोर्थ टेक्निक पढ़ेंगे जो कि शायद सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक है अगर आपको अपना neural network का स्पीड बढ़ाना है ट्रेनिंग का, और वो है optimizers. ठीक है, सो अगले 3-4 वीडियोस में our focus is going to be on optimizers. ठीक है, optimizers को यूज़ करके neural network का स्पीड कैसे बढ़ता है ये हम फोकस करने वाले हैं। ठीक है, अब आज का जो वीडियो होगा वो it will be more about introductions, optimizer क्या होता है, उसको चेंज करने से या उसमें चेंजेस लाने से स्पीड अप कैसे होती है ट्रेनिंग, और हमें कौन-कौन से टाइप के optimizers पढ़ने हैं, ये सब हम लोग कवर करेंगे इस वीडियो में। एंड गोइंग फॉरवर्ड 3-4 वीडियोस में हम जो अलग-अलग टाइप के optimizers होते हैं Deep Learning में, एक-एक करके उनको कवर करेंगे। सो गाइज, अब हम लोग, अ, समझने की कोशिश करते हैं कि एक neural network में optimizer का काम क्या होता है। अब ऑनेस्टली ये मैं आपको पहले भी समझा चुका हूँ, बट एक बार फिर से हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। एक neural network करता क्या है? आपके पास एक डेटा है, जैसे कि ये क्लासिफिकेशन टास्क है जहाँ पे 2 इनपुट कॉलम्स है और एक आउटपुट कॉलम है। आप एक neural network आर्किटेक्चर ड्रॉ करते हो, जैसे यहाँ पर एक सिंपल सा neural network आर्किटेक्चर है जहाँ पे एक हिडन लेयर और एक आउटपुट लेयर है। आपके पास ये वेट्स होते हैं, और बायसेस होते हैं। जैसे यहाँ पे चार वेट्स हैं, यहाँ पे दो बायसेस हैं, यहाँ पे दो वेट्स हैं और यहाँ पे एक बायस है। सो टोटल मिला के इस पूरे neural network में देर आर नाइन पैरामीटर्स। आपको क्या करना है कि इन नाइन वेट्स एंड बायसेस का ऐसा वैल्यू निकालना है जिसके लिए जब आप इस डेटा को इस neural network में भेजो तो इस neural network का जो प्रिडिक्शन है वो ओरिजिनल रिजल्ट के एकदम क्लोज रहे, आइडियल केस में बिल्कुल सेम आ जाए। ठीक है, फिर से सुनना, neural network का रोल क्या है कि उसमें ये नाइन वेट्स एंड बायसेस हैं। आपको इन वेट्स एंड बायसेस का ऐसा वैल्यू निकालना है जिसको अचीव करने के बाद आप जैसे ही ये डेटा इस neural network में दो तो इस neural network का जो प्रिडिक्शन है it should be very close to the real value. So in a way I can say कि neural network is actually an optimization problem, जहां पर आप लॉस को मिनिमाइज करना चाहते हो। लॉस क्या है? Y और y hat के बीच का जो भी डिफरेंस है उसको आप मिनिमाइज करना चाहते हो, मतलब आपका prediction should be very close to real values. ठीक है, और इसको मिनिमम बनाने के प्रोसेस में जो आपके वेट्स एंड बायसेस के वैल्यू हैं वही आपके neural network का सबसे ऑप्टिमम पैरामीटर वैल्यू बनेगा। ठीक है, तो इस पूरी चीज को करने के लिए आप करते क्या हो कि आप शुरू में इन वेट्स और बायसेस का कुछ भी रैंडम वैल्यू ले लेते हो। ठीक है, और फिर उन रैंडम वैल्यूज से आप धीरे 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 इंप्रूव करते करते सही वैल्यूज तक पहुंचने की कोशिश करते हो। अगर मैं ग्राफिकली आपको समझाना चाहूं तो ये ग्राफ देखो, जैसे कि मान लो ये ग्राफ है, तो ये ग्राफ थ्री डी में है। हमारा जो neural network है, अगर आप इसके लिए कॉस्ट फंक्शन या फिर लॉस फंक्शन का ग्राफ बनाते हो तो ये जो लॉस लॉस फंक्शन या कॉस्ट फंक्शन है ये डिपेंड करेगा नाइन पैरामीटर्स पे। मतलब this loss will be a function of these nine weights and biases. तो ये nine actually ten D graph होगा जो मैं ड्रॉ नहीं कर सकता। तो थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारे सिस्टम में सिर्फ दो ही वेट्स हैं, तो फिर दो वेट्स और एक लॉस, तो टोटल ये थ्री डी ग्राफ इस तरह का कुछ दिखाई देगा, जहाँ पे आपका इस एक्सिस पर एक वेट है, इस एक्सिस पर दूसरा वेट है और इस एक्सिस पे आपका लॉस है। ठीक है, तो एक neural network का cost function higher dimensional space में कुछ ऐसा दिखाई देता है, या फिर एक्चुअली थोड़ा सा और कॉम्प्लेक्स ले लो तो कुछ ऐसा दिखाई देता है। आप क्या करते हो कि आप किसी एक वैल्यू से स्टार्ट करते हो, एक W2 और W1 की वैल्यू से स्टार्ट करते हो। For that W1 and W2 आपके लॉस का कुछ वैल्यू होगा, बेसिकली आप इस पॉइंट पे हो और आपका टारगेट क्या है कि आप इस पूरे के पूरे सरफेस के मिनिमा तक, ग्लोबल मिनिमा तक पहुंचना चाहते हो इस तरीके से ट्रैवर्स करके। अगर आप इसको टू डी में बनाओ तो अगर ये आपका ग्राफ है, ये आपका वेट है और ये आपका लॉस है, तो आपका टारगेट है कि आप कहीं रैंडम वैल्यू से स्टार्ट करके सबसे ऑप्टिमम या फिर सबसे मिनिमम वैल्यू तक पहुंचना चाहते हो, जहां पे लॉस सबसे कम है और उस लॉस के कॉरस्पॉन्डिंग जो आपके वेट का वैल्यू है वो आप निकालना चाहते हो। So this is the entire thing. और यही काम करने के लिए आपको एक optimizer की ज़रूरत पड़ती है। हम जो optimizer यूज़ करते हैं Deep Learning में, उसका नाम है Gradient Descent। और Gradient Descent बहुत ही सिंपल सी एक चीज़ है कि आप क्या करते हो Gradient Descent में, आप एक सिंपल सा अपडेट रूल यूज़ करते हो, जहाँ पे आप वेट का नया वैल्यू निकालने के लिए वेट का ओल्ड वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करते हो learning rate times the gradient of that weight vector with respect to the loss function. ये आपका अपडेट रूल होता है Gradient Descent में, और यही आप एक लूप के अंदर इन मल्टीपल ईपॉक्स चलाते हो and eventually you reach this place, या फिर यहाँ पर जो प्लेस है। अब जो Gradient Descent है ना, उसके भी तीन टाइप्स होते हैं और ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। सबसे पहला है बैच Gradient Descent, दूसरा है स्टोकैस्टिक Gradient Descent और तीसरा है mini batch Gradient Descent, right. अभी तक हमने जितना भी डिस्कशन किया ये सब कुछ मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। अगर आप ये वाला वीडियो देखो मेरे चैनल पे, तो यहाँ पे बहुत डिटेल में सारा चीज़ कवर्ड है। फिर भी मैं आपको एक हल्का सा इंट्रोडक्शन और दे देता हूँ about these three types of Gradient Descent. So होता क्या है कि आप नंबर ऑफ ईपॉक्स जो आप डिसाइड करते हो कि आप अपने डेटा के ऊपर कितने, चक्कर मारोगे, उतने टाइम आप लूप चला करके आप क्या करते हो, आप अपने वेट्स को अपडेट करते हो using this update rule, right. अब ये जो तीन वेरिएंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, इसमें बस यही डिफरेंस है कि आप वेट अपडेट करने के पहले कितने डेटा पॉइंट्स को देखना चाहते हो, यही डिफरेंशिएट करता है इन तीनों टाइप्स में। जैसे बैच Gradient Descent में आप क्या करते हो कि आप एक साथ पूरे डेटा के ऊपर घूमते हो। मान लो आपके पास अगर 500 रोज का डेटा है तो आप 500 रोज के ऊपर प्रिडिक्शन निकालते हो, फिर लॉस कैलकुलेट करते हो और फिर आप एक बार वेट अपडेट करते हो।
मतलब अगर आपने नंबर ऑफ इपॉक्स 10 डिसाइड कर रखा है तो batch update, batch Gradient Descent में आप 10 टाइम्स वेट अपडेट करोगे। स्टोकैस्टिक Gradient Descent में आप क्या करते हो कि आप हर डेटा पॉइंट को देखने के बाद एक बार वेट अपडेट करते हो। मतलब अगर आपके पास 10 ईपॉक्स हैं और 500 रोज हैं तो आप 5000 टाइम्स वेट अपडेट करोगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा वेट अपडेट्स होते हैं। और मिनी बैच Gradient Descent इन तीनों के बीच की चीज़ है जहाँ पर आप एक बैच साइज डिसाइड कर लेते हो। मान लो आपने बैच साइज डिसाइड कर लिया 100, तो आपने अपने पूरे डेटा सेट को 5 बैचेस में डिसाइड, अ, डिवाइड कर दिया और अब आप हर बार वेट अपडेट जो करोगे वो एक बैच के बाद होगा। सो 10 इंटू 5 टाइम्स, ठीक है। इन तीनों चीज़ों के बारे में मैंने बहुत डिटेल में इस वीडियो में बता रखा है। इस पॉइंट पे अगर आपको ये कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है तो I would recommend आप जा करके एक बार ये वीडियो देखो, ये सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करो, क्योंकि अगर ये कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है तो आगे हम जो optimizers कवर करने वाले हैं वो आपको समझने में परेशानी होगी, ठीक है। तो अभी तक के डिस्कशन के हिसाब से हमारे पास ऑलरेडी 3 optimizers हैं, लेकिन फिर कुछ और optimizers भी हमें पढ़ने हैं। इसका मतलब कुछ और optimizers की ज़रूरत पड़ी, बट क्यों, ऐसा क्या प्रॉब्लम है इन optimizers में कि हमें नए optimizers की ज़रूरत पड़ी, वो हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। तो let's start with problem number 1, challenge number 1। सबसे पहला प्रॉब्लम होता है Gradient Descent को सही से यूज़ कर पाने में, अ, लर्निंग रेट का सही वैल्यू डिसाइड कर पाना। सो, अगर आपको याद होगा कि हमारा अपडेट रूल होता है नया वैल्यू वेट का वुड बी पुराना वैल्यू वेट का minus learning rate times this gradient, right. अब ये लर्निंग रेट बहुत क्रूशल हो जाता है, राइट, क्योंकि आप इतना ही वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर रहे हो पुरानी वैल्यू में से। अब समझने की कोशिश करो, मैंने आपको पहले भी बताया था कि Gradient Descent इस तरीके से डिज़ाइंड है कि जब आप यहाँ से स्टार्ट कर रहे हो और आप मिनिमा से थोड़े दूरी पर हो तो आप लंबे जंप्स लेते हो, फिर आप जैसे जैसे पास आने लगते हो आप छोटे-छोटे जंप्स लेने लगते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये लर्निंग रेट का वैल्यू बहुत क्रूशल हो जाता है। अगर आपने लर्निंग रेट को बहुत छोटा रख दिया तो क्या होगा कि आप बहुत स्लोली कन्वर्ज करोगे, क्योंकि हर अगला स्टेप में आप और छोटा स्टेप लेते जाओगे तो बहुत ही पेनफुली स्लो तरीके से आपका कन्वर्जेंस होगा। वेयर एज अगर आपने बहुत ज़्यादा ले लिया तो आप जंप मार के इस तरीके से करने लग जाओगे, या फिर हो सकता है आप अनस्टेबल ट्रेनिंग करके बाहर ही निकल जाओ या बहुत दूर चले जाओ मिनिमा से, ठीक है। इसका मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। सो ये एक टूल है गूगल का, जहाँ पर आपको मैं बिल्कुल सेम चीज़ दिखा रहा हूँ। यहाँ पे लर्निंग रेट अभी पॉइंट ज़ीरो वन सेट कर रखा है, जो कि एक्चुअली बहुत कम है। देखना, जैसे जैसे मैं स्टेप पे क्लिक करूँगा you would see कि आप आगे बढ़ रहे हो मिनिमा की तरफ, बट सिंस हर अगला स्टेप पिछले स्टेप के कंपैरिजन में और छोटा है, you can see जो convergence है वो कुछ इस तरीके से हो रहा है। देख रहे हो कितना धीरे होते जा रहा है, you can see. और ऐसा हो सकता है कि आप कभी पहुंचो ही ना। देखो यहाँ पे एक एरर मैसेज आ गया, Gradient Descent is taking too long to reach the minimum loss, try again with a different learning rate, ठीक है। सो अगर मैं इसको बढ़ा दूं, बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया वैसे तो मैंने, मान लो मैंने वन भी कर दिया, वन कर दिया, अब देखना, देखो बहुत दूर चले गए हम मिनिमा से, आप बहुत दूर चले गए। इनफैक्ट थोड़ा सा इसको पॉइंट एट के अराउंड करते हैं, देखो ये भी अनस्टेबल हो रहा है। पॉइंट फाइव देखते हैं, ये देखो यहाँ से जंप मार के आप सीधे यहाँ पर आ गए, फिर आप यहाँ पे आ गए ऐसे, and you are converging in this zigzag manner, ठीक है। ये भी अच्छा नहीं है, तो आप कुछ बीच का उठा सकते हो लाइक पॉइंट वन टाइप्स, जो कि ज़्यादा बढ़िया है। ये देखो, ये देखो आप पहुँच गए, the model has reached minimum value. So जो मैंने अभी आपको डेमो दिखाया, यहाँ पर ये लर्निंग रेट का सही वैल्यू फाइंड आउट कर पाना according to your data set थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। This is the first challenge जो Gradient Descent फेस करता है। सो, इस प्रॉब्लम का कुछ लोगों ने सोल्यूशन निकाला, आ, जिसको लर्निंग रेट शेड्यूलिंग बोला जाता है। इसमें आप क्या करते हो कि लर्निंग रेट का वैल्यू ऑटोमेटिकली चेंज करते हो, आ, या फिर आप बोल सकते हो कि उसको रिड्यूस करते हो according to a pre defined schedule, ठीक है, जब कोई ऑब्जेक्टिव रीच हो रहा होता है, ठीक है। बट ये जो शेड्यूल्स या थ्रेशोल्ड्स आप डिसाइड करते हो ना, ये आपको प्री डिफाइन करना पड़ता है ट्रेनिंग से पहले ही। तो इसमें भी प्रॉब्लम क्या हो जाता है कि अलग-अलग डेटा सेट्स अलग-अलग तरीके का रिक्वायरमेंट मांगते हैं, और ज़रूरी नहीं है कि एक जगह पे अगर कोई आपका लर्निंग रेट शेड्यूल काम कर रहा है तो वो हर डेटा सेट के ऊपर भी उसी तरीके से अच्छे तरीके से काम कर पाए, ठीक है। तो लर्निंग रेट शेड्यूलिंग ऑल्दो हमने अभी तक कवर नहीं किया है इस चैनल पे, आ, मेरा प्लान है कि मैं इसके बारे में भी एक वीडियो बनाऊंगा फ्यूचर में, बट समझ लो कि लर्निंग रेट को हैंडल करने के लिए लर्निंग रेट शेड्यूलिंग निकाला गया।
और लर्निंग रेट शेड्यूलिंग का प्रॉब्लम ये है कि आपको जो शेड्यूल बनाना होता है कि कितने हिसाब से घटेगा कितने ईपॉक्स के बाद लर्निंग रेट, वो आपको प्री डिफाइन करना पड़ता है बिफोर ट्रेनिंग। इट मीन्स कि वो डेटा सेट के ऊपर डिपेंड नहीं करता, और अगर डेटा सेट के ऊपर डिपेंड नहीं करता तो हर डेटा सेट के ऊपर अच्छे रिजल्ट्स ला पाना थोड़ा चैलेंजिंग हो जाता है। चैलेंज नंबर थ्री क्या है कि आपको मल्टीपल वेट्स मिनिमाइज करने हैं, मल्टीपल वेट्स का ऑप्टिमम वैल्यू निकालना है, राइट। मतलब एक neural network में अभी हमने ऊपर देखा था there were nine weights and biases, इसका मतलब वहाँ पे जो लॉस फंक्शन का ग्राफ होगा वो टेन डी होगा। मतलब आपको एक टेन डायमेंशनल ग्राफ में ट्रेवर्स करके मिनिमा तक पहुँचना है, मतलब देर आर टेन डायरेक्शंस जिनमें आप मूव कर सकते हो, ठीक है। अब जैसे टेन डायरेक्शन में इमेजिन कर पाना तो मुश्किल है, तो हम ये टू डी को ही लेके चलेंगे। अब जैसे यहाँ पे आप इन दो डायरेक्शंस में मूव कर सकते हो, अ, और उसके हिसाब से आपका वेट घटेगा। तो प्रॉब्लम ये है कि हमने जो Gradient Descent टेक्निक्स पढ़े हैं अभी तक, उसमें आपका जो लर्निंग रेट होता है वो सेम होता है फॉर बोथ द डायरेक्शंस, और ये काइंड ऑफ एक रिस्ट्रिक्शन है। ऐसा हो सकता है कि आपको एक सेम लर्निंग रेट का मतलब है आप सेम स्पीड में उतर रहे हो, आप सेम स्पीड में दोनों जगह से उतर रहे हो, दोनों डायरेक्शन में सेम स्पीड से उतर रहे हो। बट ऐसा हो सकता है कि आपको दोनों डायरेक्शन में सेम स्पीड नहीं चाहिए उतरने के लिए। हो सकता है एक में आपको ज़्यादा तेज़ी से उतरना हो और दूसरे में आपको कम तेज़ी से उतरना हो, ठीक है। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी आपको Gradient Descent प्रोवाइड नहीं करता कि if there are two weight parameters W one and W two, दोनों के लिए मैं सेपरेट लर्निंग रेट नहीं रख सकता, ठीक है। अगर मेरे पास नाइन वेट्स एंड बायसेस है तो I can not have nine separate learning rates, ये रिस्ट्रिक्शन है। तो मुझे अगर उतरना है एक पहाड़ी से, यू कैन इमेजिन योरसेल्फ, अगर आपको उतरना है एक पहाड़ी से तो ये रिस्ट्रिक्शन है कि आप, अ, जो दोनों डायरेक्शंस हैं, अ, आगे और, अ, राइट लेफ्ट, उसमें आप सेम डायरेक्शन में ही मूव कर सकते हो। तो imagine that would create a problem. This is problem number three. और लास्ट और सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो है लोकल मिनिमा का प्रॉब्लम। सो, आपका जो neural network का जो कॉस्ट फंक्शन का ग्राफ होता है ना, वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, कुछ ऐसा समझ सकते हो आप, जहाँ पे मल्टीपल मिनिमाज होते हैं, ठीक है। अब आपका जो बेस्ट सॉल्यूशन है वो तो होगा ग्लोबल मिनिमा, मतलब डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू का ऐसा वैल्यू जिसके लिए लॉस का वैल्यू सबसे कम हो। मुझे पहुँचना है ग्लोबल मिनिमा वैल्यू तक, बट प्रॉब्लम क्या है कि आप लोकल मिनिमा में अटक के रह जाते हो कई बारी, ठीक है, आप लोकल मिनिमा से निकल नहीं पाते, ठीक है। तो आप उससे निकलने का आपके पास कोई तरीका नहीं है इस पॉइंट पे, जो भी आपने Gradient Descent algorithms पढ़े हैं। स्टोकैस्टिक Gradient Descent में फिर भी थोड़ा पोटेंशियल है क्योंकि वो थोड़ा जिगजैग मोशन लेता है, तो हो सकता है कि किसी लोकल मिनिमा से वो निकल जाए, बट बाकी दोनों में थोड़ा कम है वो पोटेंशियल। तो there is a huge probability कि आप फंस के रह जाओ, आ, इन अ लोकल मिनिमा और आपको एक सब ऑप्टिमम सोल्यूशन से काम चलाना पड़े, ठीक है। That is problem number 4। और लास्ट जो प्रॉब्लम है वो है प्रॉब्लम सैडल पॉइंट का। सो सैडल पॉइंट क्या होता है मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये ग्राफ देखो। सैडल पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पर एक डायमेंशन का स्लोप ऊपर की तरफ जा रहा होता है और दूसरे डायमेंशन का स्लोप नीचे की तरफ जा रहा होता है। उसकी वजह से क्या होता है, एक बड़ा सा रीजन बन जाता है जहाँ पे स्लोप एक्चुअली चारों डायरेक्शन में सिमिलर होता है। स्लोप मतलब चेंज नहीं होता है। स्लोप चेंज नहीं होने का मतलब है कि आपका जो डिफ्रेंसिएशन होगा वो ज़ीरो हो जाएगा, और अगर डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो हो जाएगा तो जब आप अपडेट करने जाओगे, सिंस ये वाला टर्म ही ज़ीरो हो गया तो नया कुछ अपडेट होगा ही नहीं, ओल्ड और न्यू सेम रह जाएगा। सो, इस तरह के सिचुएशन में फिर आप फंस के रह जाते हो, जबकि ये आपका सबसे ऑप्टिमम सोल्यूशन नहीं है। तो सैडल पॉइंट एक और बहुत बड़ा परेशानी है जो हमारा जो कन्वेंशनल Gradient Descent algorithms हैं वो सॉल्व नहीं कर पाते, ठीक है। तो ये तीन चार प्रॉब्लम्स हैं। लर्निंग रेट आप, अ, सेट करना, सही वैल्यू सेट करना, लर्निंग रेट शेड्यूलिंग की है तो फिर वो डेटा के हिसाब से एडजस्ट नहीं कर पाना, थर्ड है आपका सारे डायरेक्शन में सेम है लर्निंग रेट, फोर्थ है लोकल मिनिमा का प्रॉब्लम, और फिफ्थ है सैडल पॉइंट का प्रॉब्लम। ये चार पाँच ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनकी वजह से हम जो कन्वेंशनल Gradient Descent algorithms हैं उनको अगर यूज़ करेंगे तो या तो ट्रेनिंग बहुत स्लो हो जाता है या फिर हमें सबसे ऑप्टिमम रिजल्ट्स नहीं मिलते, और इसी रीज़न की वजह से हमें फिर नए optimizers पढ़ने पड़ेंगे जो अभी बहुत यूज़ होते हैं। सो, हमें अब पढ़ना है कुछ optimizers, मैं बता देता हूँ। हम पढ़ने वाले हैं मोमेंटम, हम पढ़ने वाले हैं एडाग्रैड, हम पढ़ने वाले हैं NAG, RMSprop and finally जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, शायद आपने पहले देखा भी होगा, Adam. ठीक है, ये पांच optimizers हम पढ़ेंगे। अब ये कुछ बहुत नए चीज़ है ऐसा नहीं है, ये Gradient Descent में ही जो छोटे-छोटे चेंजेस किए हैं उनकी वजह से ये नए एल्गोरिदम्स बने हैं। तो आपको एकदम completely out of the box कुछ नहीं पढ़ना है, Gradient Descent में ही थोड़े-थोड़े इंप्रूवमेंट्स हम करते जाएंगे। और इसीलिए हमें सबसे पहले एक कॉन्सेप्ट पढ़ना पड़ेगा जो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। इसको बोला जाता है एक्सपोनेंशियली वेटेड मूविंग एवरेज। ये कॉन्सेप्ट हमें पढ़ना है नेक्स्ट वीडियो में, because ये कॉन्सेप्ट इन optimizers में यूज होगा।
So that was the video guys. I know हमने अभी कुछ पढ़ा नहीं है, uh, मैंने बस आपको एक ओवरव्यू दिया। Uh, अगर आपको चीज़ें समझ में आई और आपको वीडियो पसंद आया तो please like the video, and अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please do subscribe. Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।